बॉयज़ आप लोग कैसे हो? The most powerful brother in law in history के पिछले एपिसोड में देखा था। यहाँ पे एक बंदा मैनकेट पे अटैक कर देता है, पर मैनकेट उसको यहाँ पे डॉज कर देता है और तभी उसके माइंड में आवाज़ आती है कि शैडो एबिलिटी 100% कॉपी पर मैनकेट को यहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आता और तभी यह बंदा वापिस से मैनकेट पर अटैक कर देता है और इस बार मैनकेट उसका यहाँ पे हाथ पकड़ लेता है और कहता है, तुम्हारा ऐसा कहने की हिम्मत कैसे हो गई? और अपनी पावर उसको यहाँ पे रिलीज़ करता है और अब आगे। और वो देखने का जो बंदा होता है वो कहता है, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? मैं तुमको यहाँ पे और एक चांस दे रहा हूँ। यहाँ पे मेरा हाथ छोड़ दो और यहाँ से चले जाओ। पर जो मैनकेट है उसके यहाँ पे कोई भी बात नहीं सुनता और उस पर अटैक कर देता है। पर जो बंदा होता है वहाँ से दूर चला जाता है और कहता है, उसमें क्या फ़र्क पड़ता है? जो तुम्हारे मार्शल आर्ट भले स्ट्रांग है, पर जो यहाँ पे मेरी मार्शल स्पीड है तुमसे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। और फिर ये बंदा अपनी मार्शल आर्ट स्पीड को रिलीज़ करता है और कहता है, अब मैं यहाँ पे देखता हूँ तुम यहाँ पे कैसे बचोगे? अब तुम यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं बच पाओगे। पर जो मैन कैटर वो अपनी यहाँ पे मार्शल स्पीड को अवेक कर देता है और बहुत ज़्यादा डेविल भी स्माइल देता है। और वो सारी चीज़ें देखने के बाद जो बाकी के लोग होते हैं वो कहते क्या त्यानुन यहाँ भी, भी अवेकनर है और वो भी यहाँ पे अपनी स्पीड को जगा सकता है। और फिर यहाँ पे दोनों साथ में एक दूसरे पे अटैक कर देते हैं। और यहाँ पे जो मैन कैट होता है उसकी यहाँ पे मार्शल स्पीड सीधे बंदे की तरफ़ जाती है और उसको यहाँ पे बहुत ज़्यादा डैमेज कर देती है और उसको यहाँ पे बहुत सारी चोटें भी आई होती है। और यहाँ पे वो बंदे की जो मार्शल स्पीड है वो मैन की तरफ़ बढ़ रही होती है, पर जो मैन कैट है उसको यहाँ पे एक ही हाथ से वो मार्शल स्पीड को ख़त्म कर देता है। और वो देखने के बाद जो बंदा होता है वो कहता है, तुम कैसे यहाँ पे मेरे जैसे सेम मार्शल स्पीड को यूज़ कर सकते हो? तो वो सुनने के बाद जो मैनकेट होता है वो कहता है, तुम क्या यहाँ पे अंधे हो चुके हैं, जो तुम्हारी मार्शल स्पीड एकदम कचरा है और मेरे सामने यहाँ पे कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे जो मेरी मार्शल स्पीड है तुम्हारे से बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और मैनकेट अपने मन में सोचता है, वो अचानक से आवाज़ कहाँ से आई थी और यहाँ पे क्या चल रहा है? और वो देखने के बाद जो बंदा होता है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई? सबके सामने मुझे यहाँ पे ह्यूमिलेट करने की, तुमने मुझे यहाँ पे पहले भी ह्यूमिलेट किया था, इस बार तो मैं तुमको बिल्कुल भी नहीं छोड़ूँगा और इस बार तो तुम भूल जाओगे, यहाँ से बच के निकल पाओगे और तुम यहाँ पे सीधा हेल में जाओगे। पर जो मैनकेट होता है वो कहता है, क्या तुमको लगता है तुम उतनी आसानी से मुझे यहाँ पे हरा पाओगे? पर तभी यहाँ पे अचानक से जो आइस फोनिक्स है यहाँ पे आ जाती है और उस बंदे को यहाँ पे एकदम कुल्फी बना देती है। और यहाँ पे होती है लोक क्वीन और कहती तुम वापस से अपनी नॉनसेंस बातें कर रहे हो। और फिर यहाँ पे जो उसकी कुल्फी बनी थी उसको यहाँ पे थोड़ा रिलीज़ कर देती है और उस बंदे की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी होती है और कहता है कि लॉन्ग you तो यहाँ पे ठीक हो। पर जो यहाँ पे लॉन्गिंग होती है वो मैनकेट के सामने तलवार रख देती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है और कहती कमीने, तुम्हारे ऐसा करने की मेरे साथ हिम्मत कैसे हो गई? और कहती कमीने एक नंबर के तुम यहाँ पे झूठे हो, तुम यहाँ पे पहले से ही मुझे यहाँ पे अकेला छोड़ के जाना चाहते थे और उस पर अटैक कर देती है। और जो मैनकेट होता है वो कहता है कि लॉन यून तुमको यहाँ पे कुछ गलत फैमिली हो चुकी है, तुम पहले शांत हो जाओ, उसके बाद मैं तुमको सब कुछ समझा दूंगा। पर यहाँ पे जो लॉन्गिंग होती है वो कहती है तुम यहाँ पे बाढ़ में जाओ, मुझे यहाँ पे तुम्हारी कोई भी बात नहीं सुननी और उस पर अटैक कर देती है। और यहाँ पे जो मैनकेट होता है वो कहता है मेरी बा, मेरी बात तो सुनो, यहाँ पे क्या चल रहा है? पर वो यहाँ पे लगातार उस पर अटैक कर रही होती है।
और फिर जो मैन कैरेक्टर होता है अपने मन में कहता है तो यहाँ पे मेरी कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। अब यहाँ पे मेरे पास कोई भी चॉइस नहीं है, मुझे वो पुरानी टेक्निक का यूज़ करना पड़ेगा। और फिर यहाँ पे मैन कैरेक्टर लॉन्ग इंग पे जंप कर देता है और कहता है कि मुझे इस काम के लिए माफ़ कर दो और उसको यहाँ पे ज़मीन पे लेटा देता है और उसके ऊपर बैठ जाता है। और तभी जो यहाँ पे सिस्टम होती है वो कहते हैं कि जो मार्शल स्पिरिट है काउड आइस वो यहाँ पे डिटेक्टेड हो चुकी है। क्या आप इसको यहाँ पे कॉपी करना चाहते हो? तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर अपने मन में कहता है, ऐसा लग रहा है कि मैं यहाँ पे दूसरों की जो मार्शल स्पीड है उसको यहाँ पे कॉपी कर सकता और कहता है कि हाँ मैं इसको यहाँ पे कॉपी करना चाहता हूँ। और दूसरी साइड जो लॉन्ग इंग होती है बहुत ज़्यादा चिल्ला रही होती है। और फिर यहाँ पे जो सिस्टम होता है वो कहता है कि जो टारगेट का मोड वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा इनसफिशिएंट है, इसकी वजह से तुम यहाँ पे कॉपी नहीं कर सकते। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है अपने मन में कहता है यहाँ पे मूड वैल्यू क्या है और यहाँ पे क्या चल रहा है। और फिर यहाँ पे जो मैन कैरेक्टर वो वापस की एबिलिटी को कॉपी करना स्टार्ट कर देता है। और फिर यहाँ पे लॉन्ग इंग होती है बहुत ज़्यादा चिल्ला रही होती है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैन कैरेक्टर उसने कहाँ पे हाथ रखा है। और फिर तभी जो सिस्टम में नोटिफिकेशन देता है कि जो यहाँ पे मूड वैल्यू यहाँ पे जगह पे आ चुकी है और आपने यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली उसकी एबिलिटी को कॉपी कर दिया है। और फिर यहाँ पे जो लॉन्ग इंग होती है वो कहती है कि thank you, अपना यहाँ पे हाथ हटा लो। और फिर वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर है वो यहाँ से थोड़ा दूर चला जाता है और कहता है अब तुम फाइनली यहाँ पे शांत हो चुकी हो। पर यहाँ पे जो लॉन्ग यिंग होती है वो कहती है जो तुमने अभी मेरे साथ किया उसकी यहाँ पे सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमको उठानी पड़ेगी। और फिर जो उसका चेहरा काफ़ी ज़्यादा लाल हो जाता है और शर्माते हुए कहती अब तुमको यहाँ पे मेरे से शादी करनी पड़ेगी। और फिर हमको थोड़ी देर बाद लॉन्ग का घर दिखाया जाता है और जो मैनकेट उसके घर के अंदर बैठा होता है और यहाँ पे जो लॉन्ग व्यू होती है उससे कहती है कि तुमने पास्ट में मुझे कई बार बचाया है और तुमने यहाँ पे मेरी प्रोटेक्शन की है, इस बार मैं यहाँ पे तुम्हारी प्रोटेक्शन करना चाहती हूँ, भले यहाँ पे तुम यूजलेस हो और तुम्हारे पास कोई भी स्मार्ट स्पिरिट नहीं है, पर तुम यहाँ पे एक बार मेरे से शादी कर लोगे और जो मेरी फैमिली तुमको एक्सेप्ट कर लेगी उसके बाद तुमको यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। और जो मैन कटर अपने मन में सोचता है क्या यहाँ पे मेरी तारीफ करना चाहती क्या मेरी बेइज्जती करना चाहती, मुझे तो यहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आता है। और कहता है कि लुइंग तुमको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस बार मैं तुमको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करूँगा। और यहाँ पे जो लुइंग होती है वो कहती है तुम एक चीज़ यहाँ पे याद रखना कि हमेशा मैं तुम्हारे हार्ट में रहना चाहती हूँ और तुम अपना सबसे ज़्यादा बेस्ट देना। तो वो सुनने के बाद जो मैन गेट होता है वो कहता है उससे यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं हमेशा तुम्हारे साइड रहूँगा। और फिर यहाँ पे जो लॉन्ग यिंग होती है वो कहती है तुम यही रुको, मैं फटाफट मेरी डेट को बुला के आती हूँ। और वो कहने के बाद वहाँ से चली जाती। और मैनकेट अपने मन में सोचता है कि मैं यहाँ पे मेरी जो मार्शल स्पीड को यहाँ पे अवेक नहीं कर सकता, पर मैं यहाँ पे दूसरे की मार्शल स्पीड को कॉपी कर सकता हूँ। और वो कहता है कि ये काफ़ी ज़्यादा अजीब है और क्या जी यहाँ पे लुए इनको अपनी जो मिस्टीरियस पावर उसके बारे में बता देना चाहिए या नहीं। और तभी यहाँ पे कोई आता है और कहता है कि मैं यहाँ पे वापस आ गई।
और यहाँ पे होती है लुओइंग और कहती कि जो फादर इन लॉ है अभी यहाँ पे थोड़े काम में बिजी है, वो यहाँ पे थोड़ी देर बाद आ जाएंगे। और फिर यहाँ पे जो लुओइंग और मैनकेट के पास जाते और कहते मुझे अचानक से यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही है। और दूसरी साइड जो मैनकेट अपने मन में बहुत ज़्यादा शर्मा रहा होता है और कहता है यहाँ पे क्या करना चाहती है। और यहाँ पे जो लुओलिंग होती है वो कहती है मैं तुमसे यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और कहती है कि त्यांग फटाफट करो और मुझे छुओ और बताओ कि मैं यहाँ पे ठंड लगी या नहीं। तो वो सुनने के बाद जो मैनकेट होता है वो कहता है कि तुमको छूना है, मैं तुमको यहाँ पे कहाँ छू। वो सुनने के बाद जो लोअरिंग होती है वो कहती फटाफट करो और यहाँ पे छुओ और चेक करो कि मुझे यहाँ पे कोल्ड हुआ या नहीं। और तभी जो यहाँ पे सिस्टम होती है वो कहते हैं कि मार्शल स्पिरिट डिटेक्टेड एक्वा मुन क्या उसको यहाँ पे कॉपी करना चाहते। और वो देखने के बाद जो मैन के एकदम शॉक्ड हो जाता है और कहता है क्या एक्वा मुन उसका मतलब यहाँ पे आइस फोनिक्स नहीं है और वो यहाँ पे लुयांग भी नहीं है। और फिर अपने मन में कहता है यहाँ पे कौन है और यहाँ पे कैसे लुयांग के घर पे आ गई और यहाँ पे किसी को भी पता नहीं चला। और फिर यहाँ पे जो फेक लुइंग होती वो कहती है त्यांग फटाफट करो, मुझे फटाफट चेक करो। तो वो सुनने के बाद जो मैनकेट होता है वो कहता है कि हाँ ठीक है ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, पर पहले मुझे यहाँ पे डोर को तो बंद करने दो। और यहाँ पे जो फेक लूइंग होती है अपने मन में सोचती कि जैसा मैंने सोचा था ये बंदा यहाँ पे कभी भी इसे रजिस्ट नहीं कर पाएगा और मैं इसका सबके सामने उसका ट्रू फेस ला दूंगी। पर जो मैनकेट है अपने जो मार्शल स्पिरिट एक्टिव कर देता है और यहाँ पे जो उसका टेंटिकल है उस लड़की को पकड़ लेते हैं और उसको यहाँ पे उल्टा टांग देते हैं। और यहाँ पे जो लड़की होती है वो चिल्लाती है और कहती है कि त्यांग यहाँ पे मेरी मदद करो। और फिर जो मैनकेट है उस लड़की से कहता है कि तुमको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और यहाँ पे जो स्नेक है तुमको कुछ भी नहीं करेगा और वो सारे के सारे स्नेक यहाँ पे मेरे। और कहता कि मुझे यहाँ पे नहीं पता कि तुम यहाँ पे कौन हो और तुम यहाँ पे क्यों लुइंग बन के आई हो और तुमको यहाँ पे किसने भेजा है और तुम यहाँ पे क्या करना चाहती हो और यहाँ पे जो रियल लुइंग है वो कहाँ पे। तो वो सुनने के बाद जो फेक लुइंग होती है वो कहती है कि त्यांग ब्रदर आप यहाँ पे क्या बात कर रहे हो, मैं यहाँ पे सच में लुइंग हूँ और मुझे यहाँ पे नीचे रख दो। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैट होता है वो कहता है तुम अभी भी यहाँ पे सच नहीं बोल रही और उस पर अटैक कर देता है। और अपने मन में सोचता है कि मैं इस पे यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं कर सकता, मुझे फटाफट से उसको यहाँ पे निपटाना पड़ेगा और उस पर अटैक कर देता है। और यहाँ पे जो फेक लुइंग होती है बहुत ज़्यादा चिल्लाने लगती है और जो मैन कट होता है वो कहता है मुझे यहाँ पे देखने दो तुम यहाँ पे सच में कौन हो। और फिर दूसरी साइड लुइंग और उसके फादर वो यहाँ पे आ रहे होते और यहाँ पे जो लुइंग होती है वो कहती है कि फादर जो यहाँ पे त्यांग यांग वो सच में बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड है और उसने यहाँ पे सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी वो उठा लिया है और वो सच में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बहुत अच्छा बंदा है।
पर जो उसके पापा होते हैं वो कहते हैं कि हाँ तुमने उसकी यहाँ पे बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर ली, मैं एक बार उसको चेक करना चाहता हूँ और क्या वो सच में इतना ज़्यादा पावरफुल है और क्या तुमको यहाँ पे संभाल सकते हैं। और तभी जो यहाँ पे लुइंग का कमरा है उससे बहुत ज़्यादा आवाज़ें आने लगती है और कह रही होती है कि नहीं ऐसा मत करो। और वो देखने के बाद जो यहाँ पे लुइंग और उसके फादर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते और यहाँ पे जो डोर उसको ओपन कर देते। और फिर यहाँ पे जो एक लुइंग होती है वो कहते कि ब्रदर इन लॉ प्लीज़ यहाँ पे माफ़ कर दो, मैं यहाँ पे गलत थी। और वो यहाँ पे होती है लुइंग की बहन, मतलब मैन कैटर की सिस्टर इन लॉ। और वो नज़ारा देखने के बाद जो मैन कैट अपने मन में सोचता है कि मेरी वाइफ और मेरे फादर इन लॉ मुझे अब पकड़ लिया है मेरी सिस्टर इन को परेशान करते हुए, अब यहाँ पे मेरा क्या होगा और मुझे यहाँ पे कौन बचाएगा। और यारो जब हमारा एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है, अब आगे देखेंगे जो मैन कैट इस मुसीबत से कैसे बचेगा। तब तक गुड बाय और सायोनारा।